नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर market Ki information पर लेकर आ गया हूँ लिए शानदार video. I hope one day आपने मेरे को मिस किया होगा और यहाँ पर जो है आपसे बात करने वाला हूँ सेंसेक्स के बारे में। और सेंसेक्स के अंदर में जो है गिरावट आपको देखने को मिली है। वो गिरावट क्यों देखने को मिली है? कुछ शेयर्स के अंदर में पर्टिकुलर गिरावट देखने को मिली है, वो मिली आपको सेबी की तरफ से। सेबी ने क्या किया है? सेबी ने कुछ ऑप्शन ट्रेडिंग्स पर कर्व्स लगाने के लिए ऑलरेडी तैयारी अब कर चुकी है। उन्होंने ऑलरेडी कुछ नियम्स बना दिए हैं जिस वजह से जो है शेयर्स के अंदर में आपको गिरावट देखने को फिलहाल मिल रही है। पोर्टफोलियो के अंदर में आपको गेन नहीं हो रहा है। हालाँकि मार्केट दो दिन से ऊपर है लेकिन आपको कोई गेन नहीं हुआ है। अब बात कर लेते हैं Infosys की, और Infosys के अंदर में आपको गिरावट का सामना करना देखने को मिला। और गिरावट का सामना इसलिए देखने को मिला क्योंकि यहाँ पर जो है इनके ऊपर में आरोप लगाया गया है कि इन्होंने बत्तीस हजार करोड़ का जीएसटी इवेजन किया है। आपके सामने यहाँ पर एक न्यूज है एक घंटे पहले की, जिसकी वजह से Infosys के शेयर में काफी गिरावट आपको देखने को फिलहाल मिली है। या वेब वर्ड कंपनी के ऊपर में अगर मैं बात करता हूं तो तेरह परसेंट उसके शेयर लुढ़क गए। तेरह परसेंट लुढ़कने का क्या कारण है भैया? एक ही कारण है, यहाँ पर क्या हो रहा है, क्वार्टर रिजल्ट आपको बैक टू बैक देखने को फिलहाल मिल रहे हैं। तो क्वार्टर रिजल्ट्स की वजह से क्या हो रहा है, इनके अंदर में गिरावट देखने को मिल रही है। और जिस शेयर की मैं बात करूं उसका नाम है ideaforge, और ड्रोन बनाने वाली कंपनी के जैसे नतीजे जो लॉन्च जो है, एक दिन जो है मार्केट के अंदर में आपको इसके अंदर में ग्यारह परसेंट गिरावट और दूसरे दिन आपको दो से तीन परसेंट गिरावट आपको देखने को फिलहाल मिली है। इसके अंदर में क्या हुआ है कि भैया नेट प्रॉफिट में नब्बे प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली है। लेकिन सबसे अच्छी बात क्या है, कंपनी लॉस में नहीं गई है, कंपनी ने प्रॉफिट ही किया है लेकिन प्रॉफिट फॉल हुआ है। तो जो हमने एस्टिमेशन किया था उसको फॉल किया गया, लेकिन कंपनी के आगे जाने के चांसेस क्या हैं भैया? कंपनी के पास में ऑर्डर बुक क्या कहती है, कंपनी को जो है फ्यूचर में कितने ऑर्डर और मिलने वाले हैं, तो वो कंपनी के पास में ऑलरेडी हैं। तो सपोज इस बार का प्रॉफिट अगर फॉल हो गया है तो हमें पता है कि ऑर्डर बुक अच्छी है तो अगला आने वाला प्रॉफिट ज्यादा अच्छा है, तो वो ऑलरेडी इसको ईयर टू ईयर और क्वार्टर टू क्वार्टर जो है बीट करेगा और आने वाले टाइम पर जो दस ग्यारह परसेंट जो अभी लूज हुआ है वो एक दिन में ही वापस से उसको गेन कर लेगा। तो this is the good opportunity that you can buy the ideaforge. Ideaforge आपको जो है अगर एक महीने के चार्ट के ऊपर में देखने को चलो तो ये उसका कंसोलिडेशन था जहां पर उसको 790 के आसपास में आपको देखने को मिल रहा था, जहां पर आप उसको बहुत अच्छा बाय कर सकते हैं। लेकिन अभी जो मार्केट में फॉल आया है उस फॉल की वजह से ये फॉल जो है वो रिवर्स कर जाएगा। रिवर्स नहीं भी करता है तो उसका अगला कंसोलिडेशन जो पीरियड है वो 700 के आसपास में है या 690 के आसपास में है, वहां तक ही वो मैक्सिमम गिर सकता है। उसके बाद में भी आप चाहें तो इसको और बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप 50% बाय कर सकते हो और 50% जो है आप अगर आप नीचे आता है तो 690 के आसपास में बाय कर सकते हो। और इस पे एसएल आपको कितने का लगाना है तो वो मैक्सिमम चार्ट की तरफ में लेकर चलूंगा, जहां पर आपको वीकेस्ट टू वीकेस्ट अगर आपको देखने को अगर ये मिल रहा है ऑल टाइम पर, तो वो है यहाँ पर इसका, अ, जो है सबसे ज्यादा इसने लो जो इसमें बनाया है वो अगर आप देखेंगे चार्ट के ऊपर में तो यहाँ पर 673 आपको देखने को मिल रहा है। तो ये आपका जो 670 होगा वो स्टॉप लॉस बन जाएगा, ठीक है। ज़्यादा आपको सोचने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये शेयर इतना ज़्यादा गिरने के चांसेस बहुत कम है। उसके बाद बात करते हैं indiamart इंटरमैश की। तो indiamart के अंदर में आपको गिरावट देखने को मिले। आज के दिन के अंदर में 6.61% की गिरावट है और ये गिरावट जो है केवल और केवल क्या है, प्रॉफिट बुकिंग है, क्योंकि मार्केट में रिजल्ट आने से पहले शेयर के अंदर में आपको तेजी देखने को मिली थी। अगर मैं एक महीने के पहले की बात करूँ तो छब्बीस छियालीस के ऊपर में था, हाई बनाया मार्केट में रिजल्ट आने से पहले इकतीस सौ बावन का, और वापस से अभी गिरावट जो हुई है वो क्या हुई है, प्रॉफिट बुकिंग हुई है। तो आपका अगला जो एवरेज जो बाइंग है वो है अट्ठाईस सौ रुपए के आसपास में, अगर ये शेयर नीचे की तरफ में आता है तो। अगर नहीं आता तो ये मार्केट के अंदर में अगर आपको वापस से इसको रीबाइंग करना है तो आप इसको जो रीबाइंग है वो बत्तीस सौ रुपए के लेवल पर आप इजीली कर सकते हो for long term and SL वहां पर आप लगाओगे इकतीस पचास का। सो पैंतालीस परसेंट अगर कोई शेयर लुढ़क सकता है, जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो थंबनेल के अंदर में एक्सपर्ट कह रहे हैं भैया, एक एक नहीं दस एक्सपर्ट ने कह दिया है तुरंत बेच दो, भाव गिरने वाला है, जिसका नाम है Dixon टेक्नोलॉजी। और Dixon टेक्नोलॉजी का भाव जो है आज भी आपको दो परसेंट गिरकर जो है नीचे की तरफ बंद होते हुए देखने को मिला। तो बारह हजार एक सौ पिचानवे का उसका लेटेस्ट भाव है। चलिए आगे इसके ऊपर हम बा-, बात करते हैं। इसके क्या हुआ, क्वार्टर प्रॉफिट के रिजल्ट्स आ गए। ब्रोकरेज फर्म ने इसको क्या किया, आउट परफॉर्म जो है रेटिंग इसको करार दिया था। और यहाँ पर क्या हो रहा है कि भैया दो परसेंट गिरकर जो है नीचे बंद हुआ है। अब यहाँ पर आउट परफॉर्म से घटाकर इसको होल्ड पर जो है रेटिंग इसकी निकाल दी गई है। एक नहीं दस ने निकाली। तो सी एल एस ए क्या कहता है मंगलवार को बाजार होने के बंद के बाद में कि भैया Dixon टेक्नोलॉजी पर डाउनग्रेड रेटिंग जो है उसकी जारी है और इसको नौ हजार से बढ़ाकर ब्रोकरेज ने इसका टारगेट प्राइस पहले नौ हजार से बढ़ाया ग्यारह हजार चार सौ कर दिया। गोल्डमैन सैक्स ने Dixon टेक्नोलॉजी के शेयर में तियालीस परसेंट की गिरावट की संभावना दिख रही है। उन्होंने टारगेट प्राइस रिवाइज किया है six thousand seven hundred forty का। तो अभी आप अगर स्टॉक को अगर आपने ले रखा है तो पैंतीस प्रतिशत नहीं पैंतालीस प्रतिशत की जो है वो गिरावट दर्ज की जा रही है, या ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है फिलहाल। तो उनतीस के अंदर में से चौदह ने इसके ऊपर में खरीदने की सिफारिश की, पांच ने होल्ड की की है और दस ने बेचने की सिफारिश की है कि भैया ये शेयर ओवर वैल्यूड हो गया है, या जितना उसने बेसिकली उसको परफॉर्म करना था वो हाई वैल्यूएशन पे चला गया, या उसका पी जो है वो हाई हो चुका है ज़्यादा। सो Dixon टेक्नोलॉजी को अगर मैं चार्ट के ऊपर मैं नजर लेकर आता हूं तो यहाँ पर एक मिनट पहले की चार्ट की बात करता हूं तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे दस हज़ार नौ सौ दस मतलब ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास पे उसका चार्ट के ऊपर में जो है प्राइसिंग आपको देखने को मिल रहा है। तो यही उसका बॉटम है। अगर इससे नीचे गिरता है ना तो आप उसको बेच सकते हो, अगर इससे नीचे नहीं गिर रहा ना तब तक आप इसको होल्ड करोगे, इसको बाइंग के अंदर में भी नहीं डालोगे भी आप।
ना बाइंग करना है ना सेल करना है, अभी आपको इसको होल्ड के ऊपर में करना है। तो जिन्होंने ले रखा है, अब बाइंग करने वालों के लिए क्या स्कीम है, क्या है क्या नहीं है, क्योंकि देखिए बजट आ गया, बजट के अंदर में मोबाइल से रिलेटेड अभी कोई पीएलआई स्कीम के लिए कुछ भी नहीं आया है, तो आपको एक साल तक थोड़ा सा इसके अंदर में ऐसे ही अप्स एंड डाउन देखने को फिलहाल मिल सकते हैं। और आने वाले साल के अंदर में जो नया साल अब लगने वाला होगा उसके अंदर में हो सकता है शायद न्यू बजट के अंदर में इसके अंदर में काफ़ी चीज़ें आपको देखने को मिली या मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी देखने को मिले या फिर कुछ न्यू ऑर्डर बाहर से देखने को मिले, असेंबलिंग का, या एप्पल से देखने को मिले, सैमसंग से देखने को मिले, या फिर गूगल से देखने को मिले, या नोकिया से देखने को मिले, तो उसके बाद में ही आप इसको बाइंग की तरफ में जाएंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना, और अगर हमारे किसी भी ग्रुप से जुड़ना हो तो दिए गए नंबर पर मैसेज या कॉल करना, आपको हर तरह की सर्विस मिल जाएगी, शेयर की भी मिल जाएगी, share long term short term hold की भी मिल जाएगी, फ्यूचर इंट्राडे स्टॉक ऑप्शन की मिल जाएगी, निफ्टी बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी और सेंसेक्स की भी सर्विस मिल जाएगी। See you soon.